चलिए गाइस, आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी गोभी मटर की सब्ज़ी जो होटल से भी ज़्यादा अच्छी बनने वाली है। तो उसके लिए तो हमने चढ़ा दिया है गैस पर कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया है सिर्फ एक चम्मच ऑयल। बस इसे इस तरह से हम कढ़ाई में घुमा देंगे और अच्छे से इसे गर्म कर लेंगे। फिर मैं इसमें डाल रही हूँ मटर। मटर के दानों को मैंने अच्छे से धो लिया है। एक कटोरी मैंने यानी एक कप मैंने मटर लिए हैं। आजकल मार्केट में बहुत ही फ्रेश मटर मिल रही है और सब्जियां भी बहुत अच्छी अच्छी फ्रेश मिल रही है गाइस, तो ज़रूर यूज़ कीजिए और घर वालों को खिलाइए। अब उसी के साथ मैंने डाल दिया है गोभी। गोभी को मैंने अच्छे से काट कर धो कर लिया है। अगर आपकी गोभी ज़्यादा ख़राब लग रही हो या उसमें आपको कीड़े दिख रहे हो तो उसमें क्या कीजिए ना, गर्म पानी में नमक डालकर उसे थोड़ी देर के लिए रख दीजिए। उसके बाद छान कर फिर से साफ़ करके और फिर उसका इस तरह से यूज़ कीजिए। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाल दिया है। नमक डालकर हम इसको अच्छे से मिलाकर और इसे कवर करके हमें सिर्फ चार से पाँच मिनट तक इसे रखना है, ज़्यादा समय तक नहीं रखना है। जब तक वो हो रहा है तब तक हम थोड़ा सा मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने मिक्सी के जार में दो हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक और थोड़े से लहसुन की कलियाँ ले ली है। और उसमें हम ले रहे हैं ये छोटे साइज़ की प्याज है, तो मैं इसको तीन प्याज काट रही हूँ। अगर आपके पास बड़ी वाली है तो आप एक भी ले सकते हैं, मीडियम साइज़ की है तो दो ले सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मैंने इसको कट कर लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ हरा धनिया और अब हम इसे बिना पानी डाले हुए ही पीस लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पीस लिया है। अब क्या करेंगे ना, इसको हमें अलग बर्तन में निकाल लेना है, यानी जो मिक्सी का जार है उसे हम खाली कर लेंगे, क्योंकि अब इसमें हमें पीसना है टमाटर। तो उसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर ले लिया है और उसे हम इस तरह से टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसे भी हमें पीस लेना है। तो इसे भी आप बिना पानी डाले ही पीसिए। तो चलिए इसे पीस लेते हैं। देखिए मैंने इसे पीस लिया। अब इसको रखते हैं साइड में और बीच बीच में मैंने इसको चलाया भी है ताकि ये नीचे ना लगे, लेकिन फिर भी देखिए थोड़ी देर के लिए मैंने नहीं चलाया तो थोड़ी सी लग भी गई है, लेकिन कोई बात नहीं, फिर भी ये बहुत टेस्टी लगती है। अब ये सेवेंटी परसेंट कुकेड है गाइस, यानी इतनी पकी है कि अगर आप सब्जी में एक उबाल में इसको पकाएंगे तो ये पक जाएगी। बस इतनी ही हमें पकाना था। अब चलिए उसको मैंने निकाल लिया है और उसी कढ़ाई में हम डाल देंगे तेल। तो जितना आपको सब्जी में चाहिए उतना ही तेल डालिए। थोड़ा सा जीरा डाल के चटकार लेंगे, फिर थोड़ा सा हम इसके अंदर हींग डालेंगे। गाइस एक बार इस तरीके से सब्जी बनाकर देखिए, बहुत टेस्टी लगती है। अब मैंने क्या किया ना, जिस साइज़ की मैंने छोटी वाली प्याज ली थी ना, उसी एक प्याज को मैंने एक प्याज को कट कर लिया है बारीक बारीक आकार में और इस तरह से हमें उसे भुनना है। अब आप सोच रहे होंगे कि प्याज को आपने दो बार क्यों लिया, एक बार पीस कर एक बार काट कर। तो गाइस क्या है ना, इस टेस्टी सब्जी को बनाने के लिए हमें इसी तरह से प्याज का यूज़ करना है ताकि हमारी जो टेस्टी सी सब्जी है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बने।
तो देखिए इस तरह से भुनने के बाद प्याज को अब उसमें हमने डाल दिया है वही पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा था, और उसे भी लगातार इस तरह से चलाना है। थोड़ी देर के लिए मिला देंगे, अच्छे से हमें इसको मिक्स करना है। और अब इसे हम कवर कर देंगे और इसे भी हमें दो से तीन मिनट तक या फिर जब तक थोड़ा सा ऑयल उसका अलग ना हो जाए, सेपरेट ना हो जाए, बस उतना हमें इसे भुनना है। देखिए थोड़ा सा ये भुन चुका है। अगर कोई कसर बाकी होगी तो आगे मसाले हमें भुनने वाले हैं, उसमें ये पूरी हो जाएगी। तो देखिए अब हम डाल देंगे टमाटर का पेस्ट जिसे हमने पीस कर रखा था। वैसे आप चाहे तो टमाटर को बारीक बारीक कट कर कर भी ले सकते हैं, अगर आपको पीसना नहीं है तो आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इसे मैंने इस अच्छे से मिला दिया है। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हमने लिया है लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर लिया है एक से डेढ़ चम्मच। अब उसमें हम डाल देंगे नमक। नमक स्वादानुसार लीजिएगा, क्योंकि हमने गोभी को पकाते हुए भी हमने नमक डाला है, तो थोड़ा सावधानी से डालिए। अब ये है हमारा बहुत ही टेस्टी सा मसाला, वो है किचन किंग मसाला एक चम्मच, कसूरी मेथी भी ली है एक चम्मच, और लास्ट में हम डाल देंगे ये है गरम मसाला। वैसे गरम मसाला नहीं भी यूज़ किया तब भी चलेगा, क्योंकि हमने किचन किंग मसाला इसमें डाला है। वैसे आप अपने मन चाहे पसंद से आप इसके अंदर मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे तरीके से बनाकर देखिए बहुत ही टेस्टी बनेगी ये आपकी सब्जी। अब इसमें हमें डालना है पानी, क्योंकि मसालों को पकाना है, इसके लिए हमें थोड़ा सा पानी डालना ज़रूरी है। तो बस जब पानी आप डाल दो, इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इसे कवर करके पाँच छः मिनट तक अच्छे से पकने दीजिए, या फिर जब तक पूरा ऑयल सेपरेट ना हो जाए तब तक। चलिए इसे ढक देते हैं। हाँ, लेकिन बीच बीच में इसको चलाते ज़रूर रहना गाइस। अब देखिए पाँच मिनट बाद हम चेक कर रहे हैं, ये जो हमारी ग्रेवी बनकर रेडी हुई है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना, पूरे घर में फैल गई है। आप यकीन कीजिए इस सब्जी को इस तरह से बनाकर देखिए, आप इसमें नहीं भी कुछ भी डाला, आप सिर्फ मसाला मसाला ही खा जाएंगे। चलिए अब इसमें हम मिक्स करते हैं मटर और गोभी, और इसे अच्छे से हमें इसके अंदर, मतलब मसाले के अंदर इसे अच्छे से कोट करना है। इस तरह से इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो देखिए अब इसे करते हुए ही मैंने क्या किया था ना, जब तक तो हमारा मसाला रेडी हो रहा था तो मैंने एक तरफ पानी को गर्म कर लिया है। तो गर्म पानी का ही हमें इसमें यूज़ करना है, इस बात का आप ध्यान रखना। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने एक पतीले में पानी को गर्म कर लिया था, ये देखिए, और इसी गर्म पानी का यूज़ हमें इस सब्जी में करना है और गर्म पानी से ही इसमें और ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो कोशिश कीजिएगा कि पानी को गर्म करके ही यूज़ करें। तो देखिए इस तरह से अब इसे हम अच्छे से मिला देंगे। और गर्म पानी डालने से क्या होता है ना, सब्जी में तुरंत उबाल आने लगता है और इसे ज़्यादा देर रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अब इसको हम मिक्स करने के बाद बस थोड़ा सा ही। और अब इसे हम कवर कर देंगे, यानी इसको एक अच्छे से उबाल आने देंगे। आप सब्जी में उतना ही पानी डालिए जितना आपको ग्रेवी चाहिए। थोड़ी सी गाढ़ी चाहिए तो पानी को कम कर दीजिए। और बस दो तीन मिनट तक उसको उबालने देंगे। और देखिए हमारी जो सब्जी है बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं ये कितनी मस्त बनी है। खुशबू तो इतनी बढ़िया आ रही है कि बिल्कुल सब्र ही नहीं हो रहा है। चलिए अब इसे हम आपको चम्मच से दिखाते हैं और मैं इसको आपको तोड़कर दिखा रही हूँ गोभी को। देखिए कितने अच्छे से ये पक चुकी है, ये बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। और मटर भी हमारी पक चुकी है, एकदम ज़्यादा गली गली भी अच्छी नहीं लगती है खाने में। तो देर किस बात की है गाइस, चलिए फटाफट से गर्मा गर्म सब्जी को सर्व करते हैं। तो मैंने इसे एक प्लेट में सर्व कर लिया है। देखिए इस तरह से हमें सर्व करना है और सर्व करते से ही आपको पता लग रहा होगा कि इसका कलर, टेक्सचर्स, मतलब हर तरफ से बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी ही हमारी ये सब्जी बन करके रेडी हुई है। बल्कि स्वाद उससे भी ज़्यादा बढ़कर अच्छे से आएगा। आप चाहे तो इसमें क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं, ऊपर से डालिए या फिर मसाले में भी क्रीम डालकर आप उसको पका सकते हैं। इसी तरह से आप अदर सब्जियां भी बना सकते हैं इसी ग्रेवी का यूज़ करके, जैसे पालक पनीर, मटर पनीर, aloo gobi या सिर्फ शाही पनीर। हाँ, उसमें आपको क्रीम डालने की ज़रूरत पड़ेगी, तो या क्रीम डालिए या फिर मलाई डालिए। लेकिन आज की सब्ज़ी को हमने इसमें कुछ भी यूज़ नहीं किया है, ना कोई काजू का पेस्ट यूज़ किया है, लेकिन फिर भी हमारी जो सब्ज़ी है बहुत टेस्टी बनती है। तो एक बार ज़रूर बनाइए और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको ऐसी ही आसान रेसिपी में अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.